नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sujay और आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि यूट्यूब पर पढ़ाने के लिए खुद का Pdf कंटेंट कैसे बनाएं। एक वीडियो हमने बताई थी जिसमें आपको बताया था कि आप अपने स्मार्टफोन के माध्यम से किताब का फ़ोटो खींच करके उसे Pdf में कन्वर्ट करके यूट्यूब पर कैसे पढ़ा सकते हैं। उस वीडियो में बहुत सारे दोस्तों ने हमसे कमेंट करके पूछा कि सर ये जो Pdf हम बना रहे हैं इस पर हमें कॉपीराइट की संभावना रहती है, यानी कि हम जिस भी बुक का फ़ोटो खींचकर वीडियो बनाते हैं हमें डर रहता है कि कहीं उधर से कॉपीराइट ना आ जाए। तो उसका सोल्यूशन आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, यानी कि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप खुद अपना कंटेंट कैसे बना सकते हैं, वो भी Pdf फॉर्मेट में। तो चलिए जानते हैं। तो सिंपल इसके लिए कुछ नहीं करना, आपको प्ले स्टोर से इस वर्ड एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। ये एम एस वर्ड का ही एक पार्ट है जो कि मोबाइल वर्जन के लिए अवेलेबल कराई गई है। तो सिंपल आप इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करें, उसके बाद इसके जो लॉगिन का प्रोसेस है वो कर ले, अन्यथा आप विदाउट लॉगिन को भी इसे ईजिली यूज़ कर पाएंगे। अगर आप इसे लॉगिन कर लेंगे तो थोड़ा आपको इसमें एडवांस फीचर देखने को मिल जाता है। तो चलिए हम यहाँ पर आपको Pdf बना करके दिखाते हैं, यानी कि आपका कंटेंट बना करके दिखाते हैं। तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ टॉप में एक प्लस की तरह जो आइकन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करने होंगे। उसके बाद यहाँ से आप अपना मन पसंदीदा स्लाइड यानी कि पेजेज चुन लें। फिलहाल हम यहाँ पर ब्लैंक चूज ले रहे हैं, यानी कि वाइट कलर में फुल ब्लैंक। उसके बाद सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से आपको अपना क्वेश्चन लिखना होगा। तो चलिए हम अपना क्वेश्चन लिख लेते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपने कीबोर्ड के सहारे क्वेश्चन को टाइप कर ले, जैसा कि आप देख सकते हैं। हम समय की बचत के लिए यहाँ कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, आप अपनी इच्छा अनुसार कीबोर्ड से लिख भी सकते हैं। तो सिंपल इस तरीके से क्वेश्चन ऐड कर ले। उसके बाद इसके जो फॉर्मेटिंग है, चेंजिंग है, वो आपको बताते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो क्वेश्चन है इसे हम रेड कलर में करना चाहते हैं और थोड़ा हाईलाइट, तो सिंपल हम इसे सेलेक्ट करेंगे और सबसे पहले तो इसका फॉन्ट हम चेंज कर लेंगे। तो इसके फॉन्ट को हम कर लेते हैं अठारह। उसके बाद ये जो लेटर है हम इसे बोल्ड कर लेते हैं, ये क्वेश्चन है हम इसे बोल्ड कर लेते हैं। उसके बाद हम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और इसे भी फॉन्ट चेंज कर लेते हैं, और वो अठारह है तो हम इसे सोलह कर लेते हैं, कुछ इस तरीके से। अगर आप चाहें तो इसे इटालिक भी कर सकते हैं इस तरीके से। इसका अगर आप कलर चेंज करना चाहें, फिलहाल हम इटालिक नहीं रखेंगे, इसका कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो कलर भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एक ही साथ इसका आंसर भी हाईलाइट हो तो सिंपल इसमें का इस क्वेश्चन का जो भी आंसर हो, जैसा कि हम यहाँ से ऑक्सीजन को सेलेक्ट कर लेते हैं, जो भी आंसर हो उसे आप इस तरीके से सेलेक्ट करें। अगर आप चाहते हैं कि क्वेश्चन हो ग्रीन कलर में हो तो यहाँ से आप इसका कलर चूज कर लेंगे, रेड जो कलर है यहाँ पर, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको और बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। तो सिंपल आप इस तरीके से ग्रीन कर लेंगे। इसी तरीके से और सारे क्वेश्चन को ऐड करने के लिए चलिए हम यहाँ से कॉपी पेस्ट कर देते हैं। जैसा कि ये मेरा मान लीजिए दूसरा क्वेश्चन है, आप अपने कीबोर्ड के माध्यम से लिख भी सकते हैं। हमने यहाँ कॉपी किया और पेस्ट किया।
और सिंपल यहाँ पर हम इसे डन कर देंगे और यहाँ पर आ जाएगा हमारा कीबोर्ड। और इस इंटर को क्लिक करेंगे तो यहाँ दो नंबर आ गया और हम यहाँ से इसे पेस्ट कर देंगे। इस दो को हटा देते हैं, इस क्वेश्चन में जो दो है उसे, और फिर से हम इसे बोल्ड कर देते हैं अपने क्वेश्चन को बोल्ड। यहाँ से इसका कलर भी हम चेंज कर लेते हैं, चलिए ब्लैक ही रहने देते हैं। इसका जो साइज़ था हम अठारह कर लेते हैं, अठारह हो गया। उसके बाद हम इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद पहले इसे हम रेड कलर कर लेते हैं, ये हुआ रेड। उसके बाद इसका जो साइज़ है उसे हम कर लेते हैं सोलह और इसका जो करेक्ट आंसर हो वो आप सेलेक्ट कर ले। जैसा कि इसका आंसर मान लीजिए सी सही है तो हम इसे सी को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एक ही बार आंसर हाईलाइट करना चाहते हैं तो अन्यथा आप पढ़ाते टाइम तो आंसर बता ही देंगे, तो उसे आप सेलेक्ट कर ले और यहाँ से इसका जो कलर है वो ग्रीन कर ले। तो इस तरीके से आप जितने क्वेश्चन को इस पेज पर ऐड करेंगे उतना आप अपनी इच्छा अनुसार ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आप थोड़ा दोनों क्वेश्चनों के बीच गैप दे दें, जैसा कि हम यहाँ से दे दे रहे हैं कुछ इस तरीके से, और इसे हटा दें। तो इस तरीके से आप कर ले। आप देख रहे हैं कितने अच्छे तरीके से दिख रहा है। इस तरीके से आप जितना क्वेश्चन ऐड करना चाहते हैं उतना कुछ ना क्वेश्चन इजीली ऐड कर ले। उसके बाद सिंपल आप इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, ये जो कॉर्नर पर आपको थ्री डॉट दिख रहा है इस पर। उसके बाद यहाँ पर आपको सेव एज Pdf का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे, शेयर एज Pdf जो लिखा हुआ है इस पर। उसके पहले आपको बता दें कि इसके लिए आपको इंटरनेट खोलना होगा अपने फ़ोन की, उसके बाद यह Pdf में कन्वर्ट हो पाएगा। तो हम चलिए इंटरनेट खोल लेते हैं। उसके बाद सिंपल इसे ओके करते हैं, फिर से इस थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं और शेयर एज Pdf पर करते हैं। तो आप देखेंगे कि ये जो Pdf है फाइनली हमारे फ़ोन में सेव हो जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें डॉक्यूमेंट के रूप में आ गया है कि आप इसे शेयर कहाँ करना चाहते हैं। तो आप अपने फ्रेंड के पास शेयर कर दें, अन्यथा आप चाहते हैं कि हमारे फाइल में सेव हो। ऐसे तो ये फाइल में सेव होता ही है, अगर आप चाहते हैं कि हम एक लोकेशन में सेव करें तो सिंपल इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद सिंपल आप इस Pdf पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपना डाउनलोड फाइल या कोई भी फाइल सेलेक्ट कर लेंगे। तो हम चलिए डाउनलोड में सेव कर देते हैं। तो ये फाइल हमारे डाउनलोड में सेव हो चुका है। चलिए हम चलते हैं अपने फोल्डर में, वहाँ पर आपको दिखाते हैं। तो ये आ गए हम अपने फ़ोन के इंटरनल में और ये डाउनलोड है और ये रहा मेरा Pdf. चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हमारे स्क्रीन पर आ चुका है। अब आप इस Pdf का इस्तेमाल करके आप educational video इजली तरीके से बना पाएंगे। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से प्रिंट आउट हुआ है, इस तरीके से बना है। तो दोस्तों कुछ यही जानकारी थी जो कि हमने आपके साथ शेयर किया। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में।